दोस्तों, पैसा आप जानते हो कि हमारी लाइफ में कितना इंपॉर्टेंट रोल रखता है। तो अगर आप भी ऐसे लोगों में से एक हैं जो पैसे को बचाना चाहते हैं, अपने पैसे को बढ़ता हुआ देखना चाहते हैं और एक दिन फाइनेंशियल फ्रीडम हासिल करना चाहते हैं, तो आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे फोर बकेट मेथड से कैसे आप भी अपने पैसों को बचा सकते हो, अपनी लाइफ को फाइनेंशियली सिक्योर कर सकते हो और एक दिन आप फाइनेंशियल फ्रीडम तक पहुंच सकते हो। तो दोस्तों, बिना देरी किए शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों, वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखना, क्योंकि हम आधी अधूरी इन्फॉर्मेशन ले लेते हैं और उस आधी अधूरी इन्फॉर्मेशन को हम जब अपनी ज़िंदगी में अप्लाई करते हैं तो हम देखते हैं कि उससे हमें कुछ बेनिफिट ही नहीं हो रहा है। आधी इन्फॉर्मेशन बहुत ज़्यादा खतरनाक होती है, इसलिए आपको किसी भी चीज़ की पूरी जानकारी लेनी चाहिए। दोस्तों, वीडियो को शुरू से लेकर आखिरी तक जरूर देखना। दोस्तों, हमारी जो आज की बुक है उस बुक का नाम है money honey और इसको लिखा है rachel Richards ने। दोस्तों, ये एक ऐसी बुक है जिसमें ऑथर ने फाइनेंशियली रूप से अलग अलग पहलुओं पर चर्चा की है और आप उसमें जब विशेष रूप से देखोगे तो वो देखोगे कि आपकी ज़िंदगी में वो चीज़ें कितनी फिट बैठ रही हैं। अगर आप उन पर गौर करोगे तो वो चीज़ें कहीं ना कहीं आप अपने आप को जुड़ा हुआ महसूस करोगे बेसिकली उन चीज़ों से। और सात स्टेप साथ ही हम सीखेंगे इस बुक से कि जो हमको फाइनेंशियली फ्रीडम हासिल करने में हमारी हेल्प करेंगे। दोस्तों, इस बुक को जो है वो चार सेक्शंस में डिवाइड किया गया है। पहले सेक्शन में बात की गई है सेविंग की, दूसरे सेक्शन में डेट की, तीसरे सेक्शन में इन्वेस्टिंग की और फोर्थ सेक्शन में टैक्सेस की बात की गई है। तो सबसे पहले सेक्शन की हम बात करेंगे जिसका है कि सेविंग्स। सेविंग्स में अब सेव आप कैसे करोगे? सबसे बड़ी प्रॉब्लम हम लोगों की ये है कि हम अपने पैसे को बचा नहीं पाते हैं। अब पैसे को हम क्यों नहीं बचा पाते हैं, उसका मेन मुद्दा ये है कि हमारे पास कोई बजट नहीं होता है। तो सबसे पहले यहाँ पर जो आपको करना है वो अपना एक बजट बनाना है। आपको जब तक पता ही नहीं होगा कि कितना पैसा आपका आ रहा है और कितना पैसा आपका जा रहा है, तब तक आप किसी भी गोल तक नहीं पहुंच सकते हो। कोई क्लियर पिक्चर आपके दिमाग में आएगी ही नहीं। दोस्तों, यहाँ पर आपको क्या करना है कि आपको एक अपना बजट बनाना है। आपको अपनी सारी इनकम लिखनी है, सारी एक्सपेंसेस लिखनी है और उसके बाद आपको अपनी इनकम में से अपनी एक्सपेंसेस को आपको घटाना है और उसके बाद तब जाके जो वो आएगा वो है आपका गोल्डन नंबर। यानी कि जितनी आपकी, मान लो आपकी जो महीने की इनकम है टोटल वो है तीस हज़ार रुपये। अब उसमें से आपके जो एक्सपेंसेस हैं वो हैं पच्चीस हज़ार रुपये के, तो आपके जो महीने में बचे हैं पाँच हज़ार रुपये, ये आपका जो है वो गोल्डन नंबर है। यानी कि जो पाँच हज़ार रुपये आपकी सेविंग हो रही है वो आपका गोल्डन नंबर है। तो सबसे पहले आपको फोकस करना है बजट बनाने पे। हर चीज़ को लिखो, जो जो खर्चे आपके हैं, आपके रेंट हैं, बच्चों की फ़ीस की पेमेंट है, आपके इंश्योरेंस की किस्तें हैं, जो भी पेमेंट आपको करनी है वो सारी पेमेंट आप अपनी एक्सपेंसेस के रूप में लिखो। एक एक चीज़ को आपको लिखना होगा और लगातार आप उसको लिखो, उसको ट्रैक करो। आप देखो कहाँ आपका कितना पैसा खर्च हो रहा है, कहाँ आपको कटौती करने की ज़रूरत है, जिससे कि आपका जो गोल्डन नंबर है, जो सेविंग की अमाउंट है आपकी, वो अमाउंट आपकी बचे बेसिकली। तो सबसे पहले आपको जो काम करना है वो बजट बनाना है। बिना बजट के कुछ नहीं करना है। जैसे ही आपकी सैलरी आई उससे पहले आप एक बजट बनाओ कि आपको कितना पैसा कहाँ देना है।
ये चीज़ आपको पहले ही करनी है। जो अनावश्यक खर्चे हैं, जो ज़रूरी खर्चे नहीं हैं, उनमें आपको कटौती करनी है। उनमें आपको क्या करना है कि ज़रूरी नहीं है कि वो चीज़ें आप खर्च करो, उनके बिना भी आपका काम चल रहा है। सिर्फ आप इसलिए खर्च करो कि एक दूसरों को शो ऑफ करने के लिए, तो वो हमारी बहुत बड़ी गलती होती है। तो इसलिए पूरा बजट बनाओ, बजट बनाकर आप देखो कि आपकी इनकम से अपने एक्सपेंसेस को माइनस करो, फिर देखो कि आपका गोल्डन नंबर क्या आ रहा है, क्या आपकी जो सेविंग की अमाउंट है वो है बेसिकली। तो पहले सेक्शन में इसी के बारे में बात की गई है। और जब सेविंग की बात आती है, यहाँ पर हम सीखने वाले हैं फोर बकेट मेथड का प्रयोग कि सेविंग कैसे आपको करनी है। सबसे मेन मुद्दा तो यही होता है कि पैसे बचाएं कैसे। देखिए यहाँ पर फोर बकेट का मेथड का प्रयोग आपको करना है। सबसे पहली जो बकेट है वो बकेट है इमरजेंसी सेविंग्स की। इसमें आपको इमरजेंसी सेविंग के लिए जो है वो अपनी बचाने हैं पैसे। दूसरे बकेट में जो है वो है मीडियम टर्म सेविंग, यानी कि वो उन चीज़ों के लिए आपको सेविंग करना है कि जो चीज़ जिन चीज़ों की ज़रूरत आपको एक साल या फिर उससे भी कम समय में जिन चीज़ों की ज़रूरत पड़ने वाली है। सपोज करो आप आठ महीने बाद कोई नया टीवी लेना चाहते हो, कोई नया फ्रिज लेना चाहते हो, या आपने आ, कोई मकान के कोई डाउन पेमेंट करनी है, तो इस चीज़ के लिए जो भी आप हाल ही में करना चाहते हो, एक साल से पहले पहले जो आप करना चाहते हो, वो बेसिकली आपकी बकेट नंबर टू में आएंगी। तीसरे में आती हैं आपकी लॉन्ग टर्म सेविंग्स, यानी कि वो सेविंग्स जिनकी ज़रूरत आपको एक साल के बाद और रिटायरमेंट से पहले पड़ने वाली है। जैसे कि सपोज करो आपके बच्चों की एजुकेशन है, आपके बच्चों की शादी है, तो ऐसी जो गोल्स हैं बेसिकली आपके, आपने प्लान किया है कि दस साल बाद मुझे अपना घर लेना है, तो उसके लिए आप बेसिकली वो बकेट नंबर थ्री में अपने पैसे को सेव करोगे। नंबर फोर में आता है आपका रिटायरमेंट सेविंग, यानी कि ये गोल वो है आपका जो रिटायरमेंट का गोल है, तो रिटायरमेंट के लिए भी आपको अभी से पैसे को सेव करने की ज़रूरत है। तो अब जब सेविंग की बारी आएगी तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपना सारा पैसा बकेट वन में डालना है। जो भी आपका गोल्डन नंबर बच रहा है, जो भी पैसे आपके बच रहे हैं, वो आपको डालने हैं आपके बकेट नंबर वन में। जब इमरजेंसी की सेविंग का बाल्टी आपकी भर जाए, आप जैसे सपोज करो आपका जो मंथली एक्सपेंसेस है उसको आप सिक्स से मल्टीप्लाई कर लो, तो अगर आपका महीने का खर्चा मान लिया पच्चीस हज़ार रुपये, तो ये मान के चलो कि इमरजेंसी फंड के रूप में छः महीने के एक्सपेंसेस मतलब डेढ़ लाख रुपये आपके पास वो होने चाहिए इमरजेंसी सेविंग के रूप में। दूसरे में आपको क्या करना है, जब आपका यहाँ पर हो जाए तो आपको अपने फिर गोल बनाने हैं कि आपको कैसे कौन से ऐसे खर्चे हैं जिनकी ज़रूरत आपको एक साल से पहले पड़ने वाली है, और उसके लिए आपको इस वाली बकेट में अपने पैसे डालने हैं। फिर आपको लॉन्ग टर्म सेविंग्स के लिए देखना है कि आपको आज से अगर पंद्रह साल बाद या बीस साल बाद बच्चों की एजुकेशन के लिए या बच्चों की शादी के लिए जो पैसा चाहिए, कितना पैसा आपको चाहिए, उसी के अकॉर्डिंग आपको आज इसमें पैसा बचाना शुरू करना है। और रिटायरमेंट के रूप में आपको लगातार अपने जो हैं वो अभी से ही एक अमाउंट डिसाइड करनी है और वो आपको अपने रिटायरमेंट के लिए अभी से बेसिकली बचा के रखनी है। तो ये हमारी सेविंग्स की चार बाल्टियाँ हैं जिनको आपको इस तरीके से करना है कि ताकि आप अपने पैसों को इस तरीके से जो है वो बचा सको। दूसरे सेक्शन में डेट की बात की गई है। यहाँ पर बेसिकली आपको कर्ज से बेसिकली फ्री रहना है, क्योंकि जब तक कर्ज आपकी ज़िंदगी में जगह बनाता रहेगा तब तक आप फाइनेंशियली फ्रीडम नहीं हासिल कर सकते हो, क्योंकि आपको पता है कर्ज आपको कभी वहाँ से निकलने ही नहीं देगा। आप एक कर्ज को चुकाने के लिए दूसरा कर्ज लोगे, दूसरे कर्ज को चुकाने के लिए तीसरा कर्ज लोगे। ये चीज़ आपको नहीं करनी है। हम आजकल देखते हैं क्रेडिट कार्ड के ऊपर कितना ज़्यादा कर्ज लोगों पर है। हर चीज़ हम ई एम आई में खरीद रहे हैं, फ़ोन से लेके टी वी से लेके फ्रिज से लेके वॉशिंग मशीन से लेके एयर कंडीशनर से लेके। हमारे पास पैसा नहीं है उसको अफोर्ड करने का, लेकिन हम फिर भी क्या कर रहे हैं कि उसको किस्तों में खरीद रहे हैं। जो पैसा हमारे पास अभी आया ही नहीं है, हम पहले ही बेसिकली उसके जाने की व्यवस्था कर चुके हैं। तो ई एम आई का बर्डन धीरे धीरे इतना बढ़ जाता है कि एक समय ऐसा आता है कि आपके पास ब्याज ही ब्याज की जो उसकी रकम है वो बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो इसलिए आपको ये ध्यान रखना है कि आपको कर्ज से बच के रहना है, जितना हो सके आपको कर्ज से बच के रहना है। क्रेडिट कार्ड से आपको बचना है, क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल आपको नहीं करना है। कभी कोई इन केस ऑफ कोई इमरजेंसी है तो ही आप क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल कीजिए, अदरवाइज क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल आप बंद कीजिए, आप कैश में यूज़ कीजिए, क्योंकि क्रेडिट कार्ड में बिना चाहे भी इंसान क्या होता है कि खर्च कर ही देता है उसमें से। तो इसलिए ये फ्लेक्सिबिलिटी आपको नुकसान पहुंचाएगी लंबे समय में। आपको ये चीज़ का ध्यान रखना है कि कर्ज से आपको जो है बच के रहना है। तीसरे सेक्शन में अब बात बारी आती है इन्वेस्टिंग की, क्योंकि आप पहले सेक्शन में सेव करना सीख गए, दूसरे सेक्शन में आपने सीख लिया कि कर्ज बेसिकली नहीं लेना है, क्रेडिट कार्ड के ऊपर बेफालतू का जो है वो बर्डन इकट्ठा नहीं करना है। अब तीसरे सेक्शन की बारी आती है इन्वेस्टिंग की। इन्वेस्टमेंट में आपको ऑथर कहते हैं कि स्टॉक्स एंड बॉन्ड्स पे भी आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। जब आप लॉन्ग टर्म में स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं तो आपको वहाँ से बहुत अच्छा रिटर्न जनरेट करके मिलता है। तो इस तरीके से आप बॉन्ड में इन्वेस्ट कर सकते हैं, आप स्टॉक्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं, आप म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर सकते हैं, इंडेक्स फंड में इन्वेस्ट कर सकते हैं। फोर यहाँ पर ऑथर कहते हैं कि फोर गोल्डन रूल हैं इन्वेस्टिंग के, वो ये हैं जब आप स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करते हो कि don't sell when the market is down. बहुत से लोग क्या करते हैं, जब मार्केट गिरती है, उन्होंने अच्छी क्वालिटी कंपनियों के शेयर ले रखे होते हैं, लेकिन जब मार्केट गिरती है तो वो क्या करते हैं, वहाँ पर अपने शेयरों को बेच देते हैं या फिर अपनी एस I P को वहाँ पर बेच देते हैं। इससे उनको नुकसान होता है। वॉरेन बफेट साहब कहते हैं कि जब दुनिया लालची हो तो आपको डरना चाहिए, और जब दुनिया डर रही हो तो बेसिकली आपको थोड़ा लालची हो जाना चाहिए। यानी कि जब मार्केट गिरती है, अभी कोविड के टाइम पे हमने देखा बहुत सी कंपनियों के, ब्लू चिप कंपनियों के स्टॉक्स ऐसे थे जो चालीस परसेंट पचास परसेंट तक के करेक्शन में मिल रहे थे। तो अगर आपने वहाँ पर इन्वेस्ट किया होता तो आपको आगे चल के बहुत प्रॉफिट होता। लेकिन वहीं कुछ लोग ऐसे थे जिन्होंने ब्लू चिप कंपनियां, अच्छी कंपनियों के शेयर लिए थे, लेकिन गिरावट में क्योंकि कोविड की वजह से मार्केट में क्रैश आया था तो उस वजह से कंपनियों के शेयरों में गिरावट आ गई थी। तो इस वजह से जो शेयरों में गिरावट आई, लोगों ने वहाँ अपने शेयर बेच दिए, पैनिक किया, डर के मारे बेच दिए और उसकी वजह से उनको नुकसान हुआ। और वहाँ वापस कुछ समय बाद उन्होंने देखा कि उनके शेयर वापस जो है वो रैली पे चल पड़े। तो इसलिए ये चीज़ आपको नहीं करनी है। जब मार्केट में गिरावट हो तो आपको नहीं बेचना है। आपने क्वालिटी की चीज़ अगर खरीद के रखी हुई है, ब्लू चिप शेयर्स अगर आपने खरीद के रखे हैं तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आपने पूरी रिसर्च की है तब जाके उस शेयर को खरीदा है, तो आपने वो लॉन्ग टर्म के लिए खरीदा है। तो शॉर्ट टर्म में अगर उसमें कुछ मान लिया टेम्प्रेरी प्रॉब्लम्स की वजह से अगर कुछ गिरावट अगर उसमें है तो आपको उसको नहीं बेचना है जब तक कि कुछ मेजर प्रॉब्लम उस कंपनी में ना हो। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, जब मार्केट में गिरावट हो तो आपको बेचना नहीं है। Don't buy when the market is high, यानी कि बहुत से लोग ऐसे हैं जब मार्केट में अच्छा चल रहा होता है, जब सेंसेक्स लगातार नया हाई टच कर रहा है तो लोग क्या करते हैं, मार्केट में लालची होते हैं, मार्केट बढ़ रहा है बढ़ रहा है बढ़ रहा है, इसमें लगातार अपने पैसे को लगाते हैं पैसे को लगाते हैं। तो यहाँ पर आपको डरने की ज़रूरत है कि मार्केट जब लगातार ऊपर की ओर जा रहा है तो आपको डरने की ज़रूरत है, आपको सोच समझ के अपने पैसे को लगाना है। ऐसा नहीं है कि आपने बिल्कुल ये देखा कि मार्केट ऊपर जा रहा है आपने अपना सारा पैसा लगा दिया है, तो आपको वहाँ सोचने की ज़रूरत है। तीसरा रूल जो है वो है invest for long term. Short term में स्टॉक मार्केट हमेशा वॉलेटाइल होता है, तो इसलिए आपको लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करना है। लॉन्ग टर्म के लिए जब आप इन्वेस्ट करते हैं तो आप मार्केट से बहुत अच्छी वेल्थ क्रिएट करते हैं। फोर्थ जो रूल है वो है कि don't be control freak. एक बार आपने क्या किया कि जब आपने मार्केट में अच्छी कंपनियों के शेयर खरीद लिए या म्यूचुअल फंड आपने खरीद लिए तो आप लंबे समय तक उसमें बेसिकली बने रहो और आपको रोज़ मार्केट को ट्रैक नहीं करना है कि आज मार्केट नीचे चली गई, आज मार्केट ऊपर चली गई, आज शेयर का प्राइस बढ़ गया, आज शेयर का प्राइस नीचे हो गया। आपको बेसिकली आपने कोई अच्छी कंपनी का शेयर ले लिया रिसर्च करके, तो आपको उसको पकड़ के फिर बैठना है, उसमें इन्वेस्ट करना है। आपको आपको ये नहीं करना है रोज़ मार्केट को नहीं देखना है आपको, क्योंकि रोज़ अगर आप मार्केट को देखोगे तो आप पैनिक क्रिएट करोगे। इसलिए रोज़ मार्केट को आपको नहीं देखना है। मार्केट ऊपर जा रही है नीचे जा रही है, आपको इससे कोई मतलब नहीं है। आपको सिर्फ ये ध्यान रखना है कि आपकी जो जिस कंपनी का शेयर आपने खरीदा है उस कंपनी में कोई मेजर प्रॉब्लम ना आई हो। अगर कोई मेजर प्रॉब्लम उस कंपनी में आ गई है तो ही फिर आपको अपने शेयर को वहाँ से बेचने की ज़रूरत है। इसलिए आप अदरवाइज आप क्या करो, उसको होल्ड करके रखो बेसिकली, और रोज़ मार्केट को ट्रैक ना करो। आप आपको क्या करना है, यहाँ पर एक डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो बनाना है। जैसे कि म्यूचुअल फंड में सपोज करो आप म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करते हो तो म्यूचुअल फंड में आपको एक डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो बनाना है जिसमें कि आपके लार्ज कैप लार्ज कैप हो गया, मिड कैप हो गया, स्मॉल कैप हो गया, आपके इंटरनेशनल फंड हो गया, आपके बॉन्ड्स हो गए। आपको एक इस तरह से क्या करना है, डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो बनाना है। हर किसी टाइप की कैटेगरी के फंड में आपको अपना पैसा रखना है। ऐसा नहीं है कि आपने सारा पैसा अपना स्मॉल कैप में डाल दिया या फिर सारा पैसा अपना मिड कैप में डाल दिया। आपको क्या करना है, कुछ लार्ज कैप में रखना है, कुछ मिड कैप में, कुछ स्मॉल कैप में, कुछ इंटरनेशनल फंड में, इस तरीके से कुछ बॉन्ड में, इस तरीके से आपको एक डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो अपना बनाना है। इसके बाद आपको रिटायरमेंट का भी ध्यान रखना है। आपको रिटायरमेंट के लिए भी अपनी सेविंग करनी जरूरी है। अब बात आती है सेक्शन फोर की, तो सेक्शन फोर वो है टैक्सेस। यहाँ पर आपको टैक्स का भी ध्यान रखना है। सपोज करो जब आप मार्केट में इन्वेस्ट करते हो, तो जब आप लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करते हो तो वहाँ पे long term capital gain tax लगता है, लेकिन जब शॉर्ट टर्म के लिए आप इन्वेस्ट करते हो तो आपको एक साल से पहले अगर आप अपने शेयर्स को बेच रहे हो तो वहाँ पर आपको शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन आपको जो है देना पड़ता है बेसिकली। तो इस तरीके से आपको टैक्सेस का भी अपना ध्यान रखने की जरूरत है। कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनके द्वारा आप अगर टैक्स में छूट प्राप्त कर सकते हो तो आप उनका भी जो है वो फ़ायदा ले सकते हो। टैक्स आपको पूरा देना चाहिए, टैक्स की चोरी आपको बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए, लेकिन कानून के प्रावधान के तहत अगर कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि जिनसे आपको टैक्स में छूट प्राप्त हो सकती है तो आपको उस चीज़ों को भी समझने की ज़रूरत है।
अपने सी ए से बात करने की ज़रूरत है, लीगल एडवाइजर से बात करने की ज़रूरत है कि कहाँ कैसे आप जो है अपने टैक्स को बेसिकली बचा सकते हो, किसी इलीगल तरीके से नहीं बल्कि लीगल तरीके से आपको टैक्स में छूट कैसे मिल सकती है, वो आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है। बाद बात आती है इंश्योरेंस की। आपको अपनी लाइफ में दो इंश्योरेंस तो ज़रूर लेने चाहिए, एक हेल्थ इंश्योरेंस और एक टर्म प्लान, जिसको कि हम लाइफ इंश्योरेंस कहते हैं। हेल्थ इंश्योरेंस आपकी मेडिकल इमरजेंसीज को कवर करता है। कभी भी आपकी फैमिली में अगर किसी को कोई प्रॉब्लम हो गई तो आपको पता है हॉस्पिटल में एक बार जब आप एडमिट हो जाते हो तो आपका कितना ज़्यादा मीटर चलता है, तो इसलिए आपको हेल्थ इंश्योरेंस जरूर लेकर रखना चाहिए ताकि आपकी मेडिकल इमरजेंसी फैमिली की वहाँ कवर हो सकें। और इसी तरह से आपको एक लाइफ कवर लेना चाहिए, टर्म प्लान आपको जरूर लेना चाहिए। आजकल तो बहुत मामूली से प्रीमियम देके आप जो है एक करोड़ तक का टर्म प्लान जो है आप ले सकते हो। तो बेसिकली आपको क्या करना है कि आपको टर्म प्लान भी लेकर रखना है। मान लो आप कल के दिन पे ऐसा ना हो कि मान लीजिए जो फैमिली का अर्निंग मेंबर है उसको कोई प्रॉब्लम आ जाए तो फिर उसकी जो फैमिली है उसको दर दर भटकना पड़ेगा, उसको जो ज़िंदगी जीना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो इसलिए ऐसी स्थिति उनकी लाइफ में ना आए, इसके लिए आप अभी से अपनी लाइफ का कवर आपको ज़रूर लेके रखना चाहिए, एक लाइफ इंश्योरेंस आपको ज़रूर लेके रखना चाहिए। दोस्तों ये थे फोर सेक्शंस जो इस बुक में ऑथर ने बताए हैं, पैसे को बचाने के, इन्वेस्ट करने के, टैक्स को बचाने के और कर्ज मुक्त रहने के। बेसिकली इन पे आपको पूरा फोकस अपनी लाइफ में करना है। अब बात करते हैं सात स्टेप्स के बारे में कि जो आपको फाइनेंशियली फ्रीडम तक लेकर जाएंगे अगर आप इनको अपनी लाइफ में फॉलो करेंगे तो। सबसे पहला जो स्टेप है वो है नो your current story. आप अभी अपने आप को देखो कि आप अभी कहाँ पर हो। बेसिकली आप अपनी इनकम को देखो, इनकम ट्रैक करो, एक्सपेंसेस को ट्रैक करो, अपना गोल्डन नंबर जानो, कितने पैसे आप बचा रहे हो महीने में, टोटल एसेट्स आपकी कितनी है, टोटल लाइबिलिटीज़ कितनी है, अपनी नेटवर्थ आप निकालो। नेटवर्थ आप कैसे निकालोगे? टोटल एसेट्स में से टोटल लाइबिलिटीज़ को आप माइनस करोगे तो आपकी नेटवर्थ आ जाएगी। आप अपने जो है वो डेट की डिटेल्स आपके पास पूरी होनी चाहिए, कितना कितना कर्जा है आपके पास, होम लोन है, एजुकेशन लोन है या कार लोन है, वो पूरी डिटेल आपके पास होनी चाहिए। आपका रिटायरमेंट के लिए आप कितने पैसे सेव कर रहे हो, तो आपको ये पूरा अपना करंट स्टोरी पहले आपको जाननी जरूरी है, तभी जाके आप आगे के रास्ते पे चलोगे। दूसरा स्टेप जो है वो है ब्रेनस्टॉर्म your financial goals, यानी कि आप ये सोचो कि आप कहाँ जाना चाहते हो, ये गोल सेट करो कोई, क्योंकि जब तक आप कोई गोल सेट नहीं करोगे आप बेसिकली लाइफ में कहीं नहीं जा पाओगे। तो आपको एक गोल सेट करना है कि आप कहाँ जाना चाहते हो, कितना पैसा आप अचीव करना चाहते हो। अगर आपको सेव करना है बच्चे की मैरिज के लिए कितना पैसा सेव करना है, अगर आपको सेव करना है बच्चे की एजुकेशन के लिए कितना पैसा सेव करना है, आपको रिटायरमेंट कॉर्पस के रूप में कितना पैसा चाहिए, आप अगर फाइनेंशियल फ्रीडम हासिल करना चाहते हो तो कितना पैसा आपको चाहिए। ये चीज़ें आपके एक गोल होना चाहिए, उसी गोल के अकॉर्डिंग आपको आगे बढ़ना है। थर्ड जो स्टेप है वो है ग्रो your golden number. जितना हो सके आप अपने गोल्डन नंबर को जो है वो बढ़ाओ, यानी कि जो आपकी इनकम है और जो आपके एक्सपेंसेस है उनके जो बीच का डिफरेंस है वो आपको बढ़ाना है। आप अपनी इनकम को इंक्रीज कर सकते हो, जैसे सपोज करो सैलरी आपकी लिमिटेड है लेकिन आप अपनी एक्स्ट्रा इनकम बढ़ा सकते हो, कुछ पार्ट टाइम काम आप कर सकते हो, उसके जरिए आपकी इनकम बढ़ जाएगी तो आपका गोल्डन नंबर भी ऑटोमेटिक बेसिकली बढ़ जाएगा।
उसके बाद आपको क्या करना है, फिलअप बकेट वन, यानी कि आपको एक अपना इमरजेंसी फंड सबसे पहले बनाना है जिसमें कि कम से कम आपके जो मंथली एक्सपेंसेस हैं सारे मिला के उसके छः महीना मल्टीप्लाई बाय सिक्स करके आपको जो है वो एक्सपेंसेस का एक इमरजेंसी फंड आपको बनाना ही बनाना है। ये आपको सबसे पहले करना है। फिफ्थ स्टेप है determine your minimum contribution to bucket four, यानी कि जो रिटायरमेंट की बकेट है आपकी, इसमें आपको अपना मिनिमम जो कंट्रीब्यूशन है आपका वो हमेशा करते रहना है, इसको आपको नहीं रोकना है। लगातार आपको रिटायर जितना जल्दी हो सके आपको शुरू कर देना है। जब आपकी जॉब लग जाए तो आपको उसमें मिनिमम कंट्रीब्यूशन अपना बिल्कुल लगातार बनाए रखना है। सिक्स जो स्टेप है वो है prioritize and achieve your goals, यानी कि आपको क्या करना है, अपने एक गोल्स आपने सेट कर लिए, कितना कितना पैसा आपको किस चीज़ के लिए चाहिए, आपने सेविंग के लिए क्या करा, फोर बकेट मेथड का आपने यूज़ किया। आप अब इसको आप क्या करो, प्रायोरिटाइज करो। सबसे पहले आप इमरजेंसी फंड बनाओ, आप एक मीडियम टर्म सेविंग्स बनाओ, आप लॉन्ग टर्म सेविंग्स बनाओ, आप रिटायरमेंट करो। तो ऐसे कर करके धीरे धीरे आप इसको प्रायोरिटाइज करते रहो और उसके बाद आप अपने गोल्स को धीरे धीरे करके आप जो है वो अचीव करते रहो। बेसिकली स्टेप है कि कंप्लीट एन एनुअल रिव्यू। इसके बाद आप क्या करो, हर साल बेसिकली अपने जो आपका फाइनेंशियल फ्रीडम का प्लान है उसको रिव्यू करो। आप देखो कि कहीं उसमें कुछ चेंज की ज़रूरत तो नहीं है, आपने जो इन्वेस्टमेंट किए हैं कहीं उन इन्वेस्टमेंट में कुछ बदलाव की ज़रूरत तो नहीं है। अगर कहीं कुछ बदलाव की ज़रूरत आपको नज़र आ रही है तो आपको उसमें वो बदलाव बेसिकली करना चाहिए। तो इस तरीके से इन सात स्टेप्स को अगर आप अपनी लाइफ में फॉलो करोगे और आप पूरे इन चार सेक्शंस को अगर आप ध्यान दोगे तो इन पे आपका पूरा फाइनेंशियल जो है ना वो फाइनेंशियल वर्ल्ड आपका डिपेंड करता है। आपकी पर्सनल फाइनेंस इससे बहुत ज़्यादा सुधर जाएगी और आप पैसे बचा पाओगे। ये फोर बकेट मेथड का प्रयोग आप करके अपनी लाइफ में बहुत पैसे बचा सकते हो। लेकिन आपको ये ध्यान रखना है कि साथ ही आपको अपने एक्सपेंसेस पे कंट्रोल रखना है, अपनी इनकम को आपको बढ़ाना है और अपने गोल्डन नंबर को जितना हो सके उतना बढ़ाओ। जितना ज़्यादा आप अपने गोल्डन नंबर को बढ़ाओगे उतना ही ज़्यादा आप अपनी लाइफ में फाइनेंशियल फ्रीडम तक उतनी जल्दी पहुंच पाओगे। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, सीखते रहिए, आगे बढ़ते रहिए।